मद्धु प्रदेश की पांच बड़ी खड़ें केंजी परिवार मत्वी नितिन गड़गरी ने मद्धु प्रदेश को 11 सड़कों की सौगात दी उज्जेन में आईशित एक कारिक्रम में उन्होंने 534 किलो मेटर लंबी सड़कों का शिलन्यास किया ये सड़के 6247 करोर रुपे की लागत से बनाई जाएगी शिलन्यास कारिक्रम में गड़गरी ने घोष्टना करते हुए कहा कि अगले पांस साल में मद्धु प्रदेश की सड़के अमेरिका की तरह होंगी महाकाल की नगरी उज्जैन में ऐर टेक्सी चलेगी 30 से 40 किलो मेटर तक शद्धालू ऐर टेक्सी के जरिये मंद्री उचा सकेंगे यूकरेन में फसे भारती नागरी को किस रुक्षा को लेकर केंद्री मंत्री जोतिरादिति सिंध्या ने कहा कि सबी नागरी को किस रुक्षा को लेकर सरकार गंबीर है मंत्री जोतिरादिति सिंध्या ने कहा कि आज यूकरेन के लिए एर इंडिया की फ्लाइट भेजी कई थी लेकिन स्थिती सही नहीं होने के चलते फ्लाइट वापस आ गई सामाने स्थिती होने पर भेजी जाएगी मंत्री ने कहा कि यूकरेन के हालात पर भारत सरकार नजर रखे हुए हैं वहां मौझूद लोगों को निकालने के लिए हेल्पलाइन नंबर से संपर्क किया ज़ा रहा है साथ ही विदेश मंत्री यूकरेन सरकार से लगातार संपर्क में है बोपाल के टीटी नगर स्थित स्टेडियों के पास बन रहे श्रीयंत पार्क में मुख्यमंत्री शुरा सिंग चोहान ने पौधा रोपन किया गौड तलावे की मुख्यमंत्री ने बीते साल नंबर जुएंती के मौके पर प्रोज एक पौधा रोपने का संकल्प लिया था अपने इसी संकल्प का निर्वाहन करते हुए उन्हें एक साल पूरा हो चुगा है लिहाजा आज पार्क में नीम, बर्गत, आम, गुल्मोहर सवें अनि प्रजातियों के करीब तीन सो पैसक पौधे रोपने के मामले ने राजनेतिक रूप ले लिया है अचुना जैस्वाल को लेकर प्रदेश की सियासत भी गर्मा गई है बीजेपी महिला मोर्चा की प्रदेश मीडिया प्रभारी नेहा बग्गा ने कॉंग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा कि हनुवान चालिसा करवाने के कारण महिला कॉंग्रेस की अद्यक शोट्चुना जैस्वाल को हटाया गया महीं ग्रमंतुई नरुता मिश्रा ने इसे कॉंग्रेस का अंतरिक मामला बताते हुए तंच कसा कि कॉंग्रेस के अंदर इंचन खराब है और डिब्बे पदले जा रहे हैं पूर्ववर्दी कमला सरकार ने किसानों का दो लाख रुपे का कर्च माफ करने का बादा किया था लेकिन 18 महा चली हैं सरकार वादा पूरा नहीं कर सकी बारा फरवरी को सीएम शिवराष ने बैतुल में एक प्लिक से उन पचौस लाग पिच्चासी हजार किसानों के बैंक खातों में 7708 करोड रुपे की पी एम फसर बीमा राशी ट्रांसफर की थी लेकिन किसानों से करज वसूली की तांक में बैठी बैंकों वित्यस अंस्थाओं ने किसानों को यह राशी निकालने का अफसर ही नहीं दिया एक लिक से आई राशी दूसरे क्लिक से करज खाते में काट ली गई वीडियो को लाइक और शेयर करें व्रदुभाशी से जुने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन दबाना ना भूलें